दीन दर्द दुख पंजना काट काट नाथ अनाथ शरण तुमारी आयो नानक के प्रबसात शरण तुमारी आयो नानक के प्रबसात वाहि ग्रुजी का खाल साथ वाहि ग्रुजी की फत्य तानो तानो ग्रुजी ग्रंद साहिब सत्ग्रु सचे पाथशा महराज जी दे पावन दर्बार दियां हाजरियां पर रही ग्रुजी साथ संगत जी यो अकाल प्रकवाह ग्रुजी ने बक्षिश कीती है आज देना विशेश गुर्मत दिवाना वे चसाज के आप जी ने ग्रुजी स्वारियां पासों सत्ग्रान दी मुबारक बानी दे पाथ हते गुर्बानी दे कीरतन बड़े प्रेम इकागरता सहत शर्वन कीते हन पिशले दिवाना तो नौमे पाथशा गुरुत एक बहादर साहिब सत्ग्रुजी दे उचारन कीते हुए पावन सलोक महराई दे शब्दानों विचारन तो बाद आपां सत्ग्रु दे सलोकां दे पावन उपदेश नो विचारन दा यतन कर रहे हां सत्ग्रु गुरुत एक बहादर महराई जी दे एस सलोक लड़ी वार एक सलोक दूजे सलोक दी व्याख्या कर देयां अगे तो अगे पड़ा वार सत्ग्रु महराई दे पावन उपदेश नो सड़े सान मुख राख रहे हन जिवें पिछले सलोकां दा परकरन सी जड़े आपाँ पिछले दो तेन सलोक विचारे हन जिस विच सत्ग्रु जी ने जिकर कीता कि जिस मालक परमेशर अकाल पुर्ख ने हे मलुक तैनुए सरीर एदेही एदेही दी बंतर जेंद आत्मा इतियादक बक्षिश कीती है इस दे नाड़ की सरीर दी सहुलत लई ते सरीर दे पालन लई बाहरी पदार्थां दे सुमे मी तैनुए बक्षिश कीते हन तान तान जेहे तो काव दियो ते नाड़ ही सत्गरू महराज ने होर चीजां दा खिकर भी कीता भी तैनुप परवार देता है रहन वास्ते कार देता है और जेहिनी के ताम इनन सब गलां दा खिकर करके नौँए पाथश महराज ने मनुख नो सुचेद कीता है सिम्रत काहे नाराम सर्व व्यापी अकाल पुर्ख परमेशर नू तु सिम्रदा क्यों नहीं याद क्यों नहीं करदा उस परमेशर दी शुक्र गुजारी तो क्यों खुझ जानदा है उन सद्गुरु महराज इससे प्रकरणनू अग्गे तोर रहे हन ते सद्गुरु महराज नोमे सलोक दे पाठ विच बक्षिश कर देने साब सुखदाता राम है दूसर नाहिन को ये कहुनानक सुनरे मना तेहे सिमरत गात हुए सुखदाता सुखदाता सुखदेड़वाड़ा सुख़सी किस्मों आकदें जिस वेच असी तसलीत अराम महसूस करिये जिते परेशानी दा हर किसंदी टरबल दा अपहाव हुए एक ऐसी मानसक अवस्था जिते तुसी आपने अंदर दे उतिशानों अंदर दे अनांदनों अनपव कर दे हो जिते तुआनों आपना आप आपनियां फीलंग्स और बाहर दा जिड़ा आड़ा दोड़ा है उवी नाल नाल चंगा लगन लगता ही दे वैसे ते मनुव ग्यांदा नुकता ए है पी मनुख दे अंतर आदमे दे है साबनाडी मनुख आले दोडे नू वेखदा है बार दा संसार होजे ही होजान दे जिह होजा मनुख दा आपना मान होवे जानी के मानदी दशा होवे जे मानदी वस्था ठीक नहीं है डिस्टर्बंस है मानवे जे कोई परेशानी है माननो ते बाहर दी कोई भी चीज़ एडिया मनुख नो सैटिस्टिसफाई नहीं कर सके तो अनुख सब को जी डिस्टर्ब लगेगा दुनिया वेरान लगेगी उदास लगेगी मायूस लगेगी बाहर दे खुशी दे साजो समानवी जड़े ने तो अनुख फिके ते दुख दाई परतीत होण गे जे मानदी वस्था चड़दी कलावेच है मान अंदर चंगे ख्याल हन तुसी मान करके अनंदत हो परसान हो उत्षा वेच हो तो अड़ा आड़ा दौ़ा पावे बाहर पात चाड़दी रोती होए तो अड़े कुल रुखा खान नो होए उस मनो दशा वेच तो अनू दौड़ा वी तो अड़ा संसार वी जेड़ वो चंगा लगदा है वदिया लगदा है परिथे सत्गरू महराज उस गहरे तालदे सोखदी गाल नहीं कर रहे है केवल सूर्टान दी गाल कर रहे हैं इजड़ियां तैनों सूर्टान देती हैं क्योंकि उपर ले परकरन एक्स्प्लेनेशन बहुत लंबी चौड़ी है किते साथगुरु महराज ने सोख शब्द जड़ है इस सहूलत लई भी वरते है और चेते चरख क्यों कई वारे ख्याल आएगा भी सहूलत जड़ी है सहूलत जड़ी हो केवल सरीर लई अराम दे है कोई जरूरी नहीं प्यों तो अड़े मानदी दशा भी सवार सके गर्मी है आपा सारे पक्खे थले बैठ साकदें या एसी थले बैठ साकदें एसी थी थंड़ी हवाल है पर जरूरी थोड़ हो सकत है बंदा एसी थी थंड वेच भी कलपया बैठा हुए वो तो अड़े सरीर लेए जरूरी चीज सरीर लेए और सहूलत है केवल बारी पदार्थ आपना असर तो अड़ी बोड़ी थे पहुंगा है पर जिना तुसी उस चीजनाड मानसक रिलेशन जदों तो अड़ा बंदा है भी तुसी शुकर करते हो भी कमाल है नहीं ता मैं तुपे गर्मी दे वेचर तांग उन्दा शुकर है मैंनों बेंड़ा मोका उदों तुसी सैटस्पाई जन्नी के जड़ा सोख है ओदा सबांद तो अड़े मानदी अवस्था नाड़ दोखदा सबांद भी मानदी एदों में वेग ने मानदी तो गुरू गरंसा महराई दी बाणी वेच जियों जों सोख दी वे आखिया फिर महराज ये भी कहिए देने भी पदार्थ अपने आप वेच अर्थ राखद है पदार्थ दी आपनी वेल्यू है पर पदार्थ दी इन्नी वी वैल्यू नहीं पिये तो अड़े संपूरन सुखदा सादन बन सके ये तो अनू मकमल रूप विच सैटिसफाई कर सके तो अनू अनांद दी जिन्दगी बखश सके जा जीवन दी कदरों कीमत समझा सके कई वार पलावी देंगा है पदार्थ दे चकर वेच मनुख लोब लालच हेरस जां कहलो भी स्वारत जां हंकार पदार्थ वेचों ए चीजां में बन्दा कई वर ग्रैंड कर लएंगा है ते एना पामना मां करके मनुख अपनी जिन्दगी दे असल मसले तो कौँज भी जाना है तो एदे साइड इफेक्ट वी ने एदे अपने पॉस्टव पाखवी ने उन गुरू गरंसा महराज ये थी जिकर कर रहें तानु गुरू तेग बहादर महराज के इन्दे साब सोख दाता सारिया सहूलता देन वारा कौण है परमेशर राम है सर्ववयापक राम शबदा पावे रमया होया रमत राम सबरेयो समाए नाडी हजूर ने कहा दूसर नाहिन कोई कोई दूसरी हस्ती नहीं है एक को ही एक है मनुक दा परमे पियो सुम लगदा भी दूसरे मनुक दे कारण मैनो ये चीज मिली कारण कोई बाण सकता है वज़ा कोई बाण सकता है पर वज़ा ही बेस नहीं है चेतेच रखे हो संसार वे चे बंदे जे राब बन के बैठेने तो इसे करके बैठेने पियासी किसे वज़ा नो जा किसे जरिये नो ही एम मित लेब यही सारा कोज खोरे एदे कोड़ों ही मिड़े तो मनुख दाते हो गए वो चीजां दाता बन गईया मालक राबदा रुत्बा पा गईया जिना जिना थामा ते जिस तरह दी पामना साड़ी जुड़ी होई सी उन गुरू साब सचे पाथशाख देने भी नई अरामब वेची जाप बाणी जदों आपा पढ़ देया गुरू नानक महराज जी दी ता उदे वेची साथ गुरू सचे पाथशाख फरमाँदे ने देन दा दे लेंदे थाकपा हैं जुगां जुगंतर खाही खाही कि देन वाड़ा दातार इको प्रमेशर आप है क्योंकि उस सिर्जन शक्ती है ओ दी सिर्जना वेचों ही पदार्त दा रूप बन दाए बनतर बन दी ए पदार्त दा सुबा परकिर्टक सुबा बन दाए उच चालदाए प्रोसेस वेच किरियाशी लुंदाए फिर उख खतम हुंदा डिस्ट्रॉई हुंदा नवी चीज हो दी जगाते आके पैदा हो जान दी है रिप्लेस्मेंट नीचर वे सदा चल दी है उन गुरू तेग वहादर महराज केंदे ने भी सारे सुखां सुहूलतां दा सारे आत्मक अनांदित आदक दा सुमा इको सर्व व्यापक परमेशर है कोई होर दूजी हस्ती है ही नहीं दूजा होए सुवरो कही है फिर महराज केंदे ने कहो नानक सुन रे मना हे मेरे मान सुन हे मेरे मान ते आन दे इस विचार नो आपनी सुर्थ वेच टकाल है तेह सिमरत गात होए तेरी उच्ची अवस्था गात दा मतलब है गती होनी उच्ची अवस्था होनी पाव नीवे पानतों उचाई तक चले जाना हे मेरे मान तेरी उच्ची अवस्था तदों हो सकती ग्यान मई अनंद मई अवस्था शुक्र उगजारी दी सबरवाडी मनो अवस्था तेरी तद बन सकती है जे तू दातार नो सिमरें सिमरत मतलब समरन करें उदा चिंतन करें यो दियां दाता नो मैं खर्च रहा हां उस दियां दाता नो मैं वर्त रहा हां जदों ते इनू ए समझा आगई पर हर चीज जड़ी है ओ अमानत है अमानत है कुछ समय लियो मैंनू मैंनू मैसर प्लापत होई उपलब्द होई उसनो ओ मेरे वरतन वास्ते है मेरे हंडाउन वास्ते है तो जदों जदों के से दी अमानत साथे कुड़ होई तो उनू के में वरतना चाहिए है खुद असलीका की है कि उनू अमानत ही समझा जाए ते जिड़ा बंदा किसे दी अमानत लेके उदे होते काबज होके मेरी है एक ता उस बंदे दी इज़त भी समाज जां सुसाइटी वेचरे नहीं रहें दी लोग कहां दी नहीं बेइमान है मदते लेंदा पर काबज हो जांदा वापस नहीं करदा जा समझता ही नहीं फि मेरी वास्टू किसे दी वास्टू उनू आपने कंड्रोल चराखके आप मालक बंगे बेजान्दा है किसे दी जदो गुरू साब बाणी चे शब्द केंदे ने ना लून हरामी गुनाहगार बेगाना अलप माता तो इदा कॉंटेक्स्ट समझन दी लोड़ा भी सद्गुरू केस संदर्ब चागर हो सगदा है कोई बंदा अपनी जिन्दगी वेचर किसे दा पदार्थक ता औरते पैसे दे ता औरते हाक ना मारदा होगे पर जदो सद्गुरू केंदे ने ना भी लून जे वो अपने सरीर दा गुरूर करदा है हंका अर्वेच होर गलतियां करदा है ते ओ इस कैटागरी तो बार नहीं रह जाएगा हो भी इस कैटागरी ची आए नमक हराम आपा की नो कहिने अभी जेस मनोख दे उपकार साड़ेते होन ओ दे उपकार नो असी विसार देए इनो नमक हरामी क्या जाना लून हरामी गुनाहगार बे गानना अलप मात तेनो डिफाइन कीता है अगली पंगती वे जीयो पेंड़ जेन सोख दिये ताहे ना जानत तात मूड रंचक मातर वी उस मालक नो नहीं जाने उस दे शुकर वेच नहीं जुड़िया जिड़ा शुकर है ये तो अड़ी सैटिस्टेस्टेक्शन है शुकर दा मतलब है तुसी सैटिस्टेस्टफाई हो ये मेरे मालक तानवाद है तेरा ये वस्तु तेरी है मैं वर्त रहे उदे वे चेकता तो अड़े तो अड़े अंदर एगो कोई नहीं दूज़ा तुसी बड़े सबर वेच रही नहीं थोड़ा भी ओवेतामी सबर चूँ बहुता ओवेतामी सबर चूँ एक मानसक पड़ा है एक माइंड लेवल है सद्गरू पादशा इसनों आकदे ने तेहे सिमरत गात होए फिर अगले स्लोक वेच परमाया जेहे सिमरत गात पाई है तेहे पाजरे तैमीत कहनानक सुनरे मना ओद कटत है नीत जेह सिमरत जेह सिमरत शिमरत शिमरत शिमर के जेह सदा समर्ण करके जेह सदी याद वेच जुड़के जेह सदा चिंतन करके के सदा सिर्जनार दातां देन वाले दा गात पाई है उची आत्मक मानसक वस्था हासल करी दिये महराज किंदे ने तेह पाज रे तैमीत है मेरे मितर उन्नु पाज उन्नु याद कर जेसदा समर्ण कर नाल उची आत्मक मनो वस्था प्रापत हो दिये सबर वाली वस्ता, संतुष्टी वाली वस्ता, शुक्र गुजारी वाली वस्ता महराज आकदे ने कहुनानक सुन रे मना ये मेरे मानक ये गलते आनाल सुन ले, पले बन ले अपने आप वेच इस गलनों वसाल है अपने वजूद वेच तू नहीं वेख रिया जो कुछ तेरे हथों जा रहे है, अओद कटत है, नीद, नीद मतलब नित, नित मतलब कांटीन्यू, लगातार अओदा मतलब है उमर, लाइफ टाइम, चिड़ा वक्त सानू मिलिया है, उदी कटाउती हो रही है, रेगूलर हो रही है हर पल, हर सादे नाड़, सत्गरू आखदेने उप काट रही है, नीद मतलब नित कांटीन्यू लगातार तेरी जिन्दगी काट रही है, गरीब नवाज ने बड़ियां बाक मालुदार ना बानी चिड़तियां ने, ये सानू, रियलाइज कराउन ली, समझाउन ली ने, एहसास कराउन ली और एहसास जिऊंदे होनते मनोख जिऊंदा है, चेते चरखे हो, जदो गुर्बानी केंदी है ना भी आखाँ, जीमा विसर है, मर जाओं, जीओ धे होनदा एहसास है भी ओ है, ओ किरियाशील है, ओ ही सबोग हो जाए, एह एहसास ही अना है का, तब तुसी साचमच जीवत ह जदो विसर रहे है ओ एहसास मर गया हो दे होनदा तो अड़े अंदर, एहसास नहीं का, तक गुरू साब केंदे हुए सरीर जीवत जीर एह है, इनों कोई जीना थोड़ी कहीं देंदा है, पि सरीर जीओ जड़ा है, फ़ार क तालते जीर जीर ए, बस इदी जीनी की है, एद मतलब है भी एदे मान दी कोई इने वैल्यू नी समझी सुर्थ दी कोई कदरों कीमत नी इननों लगया भी पांच तात दा पुतल है रिड़ दा रवे खांदा पींदा रवे बास से लाइफ है एज जिंदगी है उनों सद्ग्रू सचे पाथशा जी फिर मौँदे ने हजूर केंदे भी अओद कटता है नी ता बाणी दा वाक है देन ते पैर पैर ते करिया आव कटता है ता नशी जदो पाक कैना महरा केंदे समा एक ता वक्त जड़ा है वक्त नों कटता है एक ता समेदी कटती हो रही है ते समेदी कटती दे नाल की होंदा है सरीर भी खीन होंदा है पराणा हो रहा है ना जो जो पराणा होंदा जाएगा ते हो ते हो कमजोर भी होंदा जाएगा आव कटा है उमर काट रही है ते तान चीच जड़ा है कमजोर हो रहा है मरन वाले पासे नों सफर कर रहा है इस द बाबा शेख फुरीज साब कहीं देने अगों नेड़ा आया पिछा रहया दू उनसानों कोई पुछे किन्ही उमर है ते मैं आखां भी पैंती साल है कोई आखे चारीस साल है कोई आखे पंजाए ने ता मतलब पंजाए साल पहले ही जम्मया सी ना बंदा वो वकत ते किते रह गया पंजाए साल पहला नी गाला है उन अगला वकत ते नेड़े आ गया जिन्हां मेरे कोड़ वकत है ता मतलब वो ता कटावती हो गई वो ता लेस हो गया समाग वो ता उना अथनी आ सकता सद्गुरू सचे पादिशा जी फरमाँदे ने पांच तात को तान रचयो जानों चतुर सुजानो जेहते उपजयो नान का लीनों ताह मैं मानो पंजात ततांदा तान रचया है पंजात ततांदा जिकर है कोशा विच हवा, पानी, अग, तरती और अकाश आप तीज, बाए, प्रित्मी अकाशा गुरू ग्रंट सावेच विए नदा पंजादा जिकर है आप तीज, बाए, प्रित्मी अकाशा अकाश तो पावे स्पेस स्रीर जो स्पेस नहोए ते सा नहीं आ सकता सावा नो स्पेस चाहिए दिया ये पंजा ततांदा स्रीर दा पुतला है पांच तात को तांदा रचेओ जाननों चतर सुजान है चतर तेज तरार ते सियाने मनोख इस अगालनों समझ पी आज यड़ी बाड़ी है यड़ा स्रीर है ए पंजा ततांदा तांचा है मटीरियल जड़ा है पंजा ततांदा है ते सद्गरु आकटेने जेहते उपजेव नान का जिस कुदरती पसारे विचों कादर दे हुकम तेरजात तहत उपजेआ है लीन ताहे मैं मान जिस चुँँ उपजे है उदे वेची वलीन हो जाएगा जानिके मटीरियल ने मटीरियल वेचर आल जाना इसे नों महराई तानुगरु अर्जन साथ पात्षा ने आपने शब्द वेच चिके है जिते हजुर आकटे ने भी माटी पवने मह पवन समाया जोती मह जोत रड़ जाया माटी माटी होई एक रोवन हारे की कवन टेक कौन हुआ रे कौन हुआ ब्रहम ग्यानी मिल करो भी चारा एत ओ चलत पहा गुरु अर्जन सामाराई दिरिश्टी जड़ी है क्योंकि वो सड़े वर गी नहीं न जड़ी मो वेच बज़ी होई जड़ी पकड वेच बज़ी होई जड़ी हंकार वेच बज़ी होई इता उपीज दा बिनसदा टांचे बन दे बिखर दे रही दे ले यसे करके बाणी तुसी वेखों के सरीर नो तश्वी कादे नड़ देती कड़े नड़ मिटी दा कड़ा मिटी दा पांड़ा उन ऐसी हैं जदों गुर्बाणी दे वेच तुलना ऐसा जदों कमपैरिजन कीता जानदा है ज़ा ऐसी जदों तश्वी दिती जानदी है तो दा पावंदे भी हीजी के लिए जड़ा सरीर दा टांचा है यजड़ा स्ट्रेक्चर है एक केवल मिटीरियल है इन चलोण वाड़ी सता है उन्हों महराज केंदे ने जोती मैं जोत रड़ जाए जोतो पावातमा चेतना स्पिर्ट हांस किन्ने शब्द बाणी विचेदे प्रती वरते उन्हों थे सत्गरू गरू अर्जन सा महराज जिनों की केंदे ने एतो चलत पहा चलत दा मतलब कोतक खेड ताहिए महराज सुक्मनी साविच केंदे ने आवन जान एक खेल बनाया आग्या कारी कीनी माया पर सब का मादल लिपतो रहे बाकमाल वियाख्या भी ओ सत्ता है प्रमेशर जदों केंदे ने भी साड़े वेच्चा है तो साड़े नाल जम्या थोड़ी है नाई साड़े नाल मरेगा ओदे ते फिर ओदी उन्हों सत्त ग्रूप केंदे वियाख्या देने सर्बन वासी सदा अलेपा तो ही सांग सुमाई पुछे है महरा जो अलेप केंदे हो गया जे मेरे वेच्चा है ते मैं ता जन में हा मैं दुखी हुना मैं खोश हुना मैं इन्हों इर्खा वे आपदी है मैं इन्हों क्रोद वे आपदा है मैं इन्हों हंकार वे आपदा है मैं मरांगा मैं रोगी भी हुना फिर ओ क्यों नहीं जिड़ा मेरे अंदर है ओ कि मैं अपेज रह जाना है सत्गुरु केंदे ने जिवें अग सब कुछ साड़के भी अपेज है जिवें पंची अकाश वेच उड़दा है ता मगर निशान नहीं पहिए मलायना लांच है पार मलो पर मलीयो बैठो रही आई आवत केने ना पेक्यो कमने जाना है रही बाई कौन का है किन बुजी है रमया कुली बाई जिवें आकाश है पंची अलो खोज निर्ख होना जाई ते एक होर उदा अरण देती केंदे ने जिवें रात दे समय कड़े पाणी दे परके रखे होन ते चंदरमा दा प्रती बिम्ब अक्षो दे वेच पहिंदा है पर चंदरमा कड़ेज डोगदा थे नहीं नाई गिल्ला हुंगा है क्योंकि उदा प्रती बिम्ब अक्ष मातर है उन्हों सद्गरु केंदे ने जाल कटा हूँ चंदरमा इससे तरह उस सता अलेब है सर्बना वेच होके वी वो हर किसम दी किरिया दे पर बावतों मुकत है इही उस दी महत्त है ते सहर सद्गरु सचे पाधिशद ये से करके फरमाओ दे ने तानुगरु अर्जन साब ने कहे तो चलत पहा कौन मुआ रहे कौन मुआ चेतना ते खत्म नहीं होई चेतना ते सद्गरु ने कीरिया चाहिए ओ चेतना दे विच्छों मटीरियल जेड़ है ओव वख وख रुप तारण करदा रही दे बन तरह बनदियां रही दियत ने उसस्तर दियां रही दियां ने तैंदियां रही दियां उन्हों सद्गुरु एक शब्द वेच कहीं देने उतपत परलो शब्दे हुआ है शब्दा पावेत हुकम है शब्दे ही फिर उपत हुआ है तो इस मुच्ची क्रिया जड़ी है इसे तरह चल दी रहें दी है टा उसारे उसरे टाहे उपजय निपजय निपज समाई तो सद्गुरु पाथशा जी फिर मौदे ने जेहते उपजयो जेहते मतलब जेस सत्ता दी रजा वेच जेस मालक दी रजा वेच इस उदरती पसारे चों इस पांज तात जड़े उपजय हन ते कठे होके एक देही दी बंतर बन गई है जदो ये देही खंड़त होएगी पांज तात बेखर के किते जानगे इस उदरती पसारे वेच वलीन हो जानगे ये दिवेच राड जानगे उन्ये जदो एग हल लेना चेते वेच रख्यो इते फिरोस दा हांत नहीं ना काम होना जिड़ा केंदे भी मनोक नो कबर वे चपा देओ पर लो आएगी क्यामत क्यामत आएगी ते मुर्दे उठाये जाने दीही ते गड़ गई कुछी अकॉट उठाया जाएगा केंदे आकमा उस देनो दा हिसाब होएगा गुर्मत केंदे आहकर करे सु आहकर पाए कोई ना पकड़िया के साध़ थाए ते सत्गरू महराज ने आखिए पि तुस्सी देई देशा बना ले फिजदो फिर उठाया जानी जदो फिर उठाया आत्मा ही जानी है तब फिर एक एंड दी ते जरूरती नहीं ना रह गई फिर देई नो कबर चपाईए के देई नो आगज फिर ता जो मरजी कर दे उस संभालना ही है जदो देई ते निजमी लागू नहीं हुंदा तब फिर देई नो जवे मरजी डिस्ट्रॉई कर उन ता संभालना है ना भी डेड़ दे ते संभालना है बस जो वेलेबल है तरीका हो वरत आ जा सकता है वो वरतों चले आंदा जा सकता है दर असल लोड़ां चो निकली हूं यहां चीजां दे नाड़ जियों जो मानता हमा जुड़दियां गई हैं एक नवी व्याख्या कडीदी गई उदे नाड़ मुक्ती दे संकलप जुड़ गए उदे नाड़ दोजक बेश्ट नर्क ते स्वर्ग जुड़ गए उदे नाड़ होर कई चीजां जुड़के ते एक बहुत अलाइदा किसम दी गालब है पर इते सद्ग्रु महराज ने बड़ा शपष्ट कैब स्रीर दे परती के इंदे ने जेस कुदरती पसारे वेचों ये पांजात अतां दी जड़ तुंदी ये उदे वेची जाके बलीन हो जांगा काट काट मैं हर जूब से संतन कहिओ पुकार कहुनान कु तेह पाजमाना पाओ निद उत्रें पार काट दा पाव है स्रीर काट तो पाव हिर्दा भी है हर एक हिर्दे दे वेच हर जू बसे हार देही हर हिर्दे वेच इदा पाव है स्मुचे लुच हर वजूद वेच हर एक वजूद वेच हर जू बसे परमेश्र अकाल पुरुकदी सत्ता वसरे है मौजूद है अबेलेबल है पादिशा के इन्देने संतन कहे हो पकार संतन तो पाव की है जिनने उस सता नो हारजू नो पहचानेया सिजानेया ते जानेया उस संतन सत संगी साच नाड एक मेक होए लोग उननो सत गुरू के इन्दे संतन कहे हो पकार के कह रहे हैं तेहे, तेहे मतलब वो सनू के सनू जो काट काट मैं है अंतरात में तेरे वजूद तेरी सुर्थ, तेरे चेतन तेरे अपने आपे वेच मौझूद है जिड़ा पउनिद उत्रहपा पउनिद ने मतलब पवजल है जगत पवजल ते जगत नूँ पवजल क्यों क्या है जिस नूँ पगत नाम देव साथ के ने लोब लेरत नी जर बाजाए काया डूबाए केशवा संसार सुनुन दे तार गुबिंदे तार ले बाप बीटो जगत नूँ पवजल कैन दे कुछ कारण ने गुरु गरंच साब दी बाणी जदों क्या गैसा सार अगाम सागर तुलहा हर नाम गुरु मुख पाए क्योंकि ये थे हर एक किसम दी नेक्टिविटी मौजूद है थिड़कन दी पूरी पूरी संभावना हर वक्त हर सादे नाड है इते हर मंदी वाशना ते मंदी पहम नामा दे शिकार होन दा हर वेले ही संसा है चांस है दावा कोई है इसलिए सद्गरु के इन्देने भी मानोबी बेडा सुमंदर वेच ठिलिया हुए है वो सफर दे वेच है उनुत तफान आ जाए इदी पारितां जड़ा केप्टन जाज़दा वो दावा नहीं ना कर सकता है अब तफान नहीं आएगा छला नहीं उठनगी है वो तां केवल अंदाजा ला सकता है दावा नहीं कर सकता हो अनल बेडा हों, खेव ना साथ हों, तेरा पार ना पाया, बीठुला, तो सभ सत्गरू कहीं देने, पहो ने जगत पवजलनू, संसे अंदे करनू, तो पार कर लेंगा, पाब, विशे, विकार, अवगंड नेगटीविटी तो, तेरी सुर्थ ते मान, तेरा जीवन, उबर ज जाएगा, बाच जाएगा, जे तू तेहे, आपने वजूद वेच वासदे होए, परमेशर काल पुर्कदा, चिंतन करेंगा, उस दी याद वेच जुडेंगा, सैब किर्पा करन, अगले रेसलो का पां, अगले दिवाना वेच विचारन दा यतन करांगे, सत्गरू महराज वियाँ पुला चुकान दिखिमा बक्षनाव सबनादा तानवाद, अदब सहत गुरू फते नार, सांज बनाओ, वाहिग गुरू जी का खालसा, वाहिग गुरू जी की फत्र